अडानी ग्रुप ने एक बार फिर किया कमाल। क्या हिंडनबर्ग की रिपोर्ट का नहीं हुआ असर? सिर्फ एक हफ्ते में अडानी ग्रुप ने किया कमबैक। बुरे के बाद अच्छे दिन भी आते हैं, दिन किसी के भी हों हमेशा एक जैसे नहीं रहते। ये कहावत भारतीय कारोबारी गौतम अडानी पर आज के दिन बिल्कुल सटीक बैठती है। हिंडनबर्ग की जिस रिपोर्ट ने गौतम अडानी के साम्राज्य को हिला दिया था, एक हफ्ते में ही दिन में तारे दिखा दिए थे, शायद उसका असर अब खत्म हो चुका है। यही वजह है कि अडानी इंटरप्राइजेज के शेयर 25 फीसदी रफ्तार के साथ भागे हैं और महज 105 मिनट में पैंतालीस हजार करोड़ का प्रॉफिट कमाया है। अचानक ऐसा क्या हुआ जो अडानी इंटरप्राइजेज के शेयर 25 फीसदी यानी रॉकेट की रफ्तार से भागे हैं? इस बात पर यकीन करना इतनी जल्दी संभव नहीं, क्योंकि सोमवार तक कंपनी के शेयर में 24 जनवरी के बाद से 50 फीसदी से ज्यादा की गिरावट थी। आठ दिन के बाद जब शेयर बाजार खुला तो अडानी ग्रुप की फ्लैगशिप कंपनी अडानी इंटरप्राइजेज के शेयरों की शुरुआत उम्मीद के मुताबिक नहीं हुई, लेकिन महज एक दिन यानी नौवें दिन बाजार खुलने में के 105वें मिनट में कंपनी के शेयर 25 फीसदी की रफ्तार से भाग रहा था। सुनने में तो किसी सपने या मजाक जैसा लगता है, लेकिन ये हकीकत है अडानी की किस्मत की, क्योंकि इस दौरान अडानी इंटरप्राइजेस की कंपनी को करीब पैंतालीस हजार करोड़ रुपए का प्रॉफिट हुआ है। अब की स्थिति में कंपनी का शेयर करीब पंद्रह फीसदी की तेजी के साथ कारोबार कर रहा है। मंगलवार का दिन गौतम अडानी के लिए मंगलकारी ही साबित हुआ, जहां कंपनी के शेयर रॉकेट की रफ्तार से भागे तो गिरावट के बाद भी अचानक उछाल ने एक बार फिर गौतम अडानी का लोहा मनवा दिया। आज के आंकड़ों पर बात करें तो कंपनी का शेयर सुबह नौ बजकर पंद्रह मिनट पर पंद्रह सौ अड़सठ रुपये पर मामूली गिरावट के साथ ओपन हुआ और कारोबार के 105 मिनट बीत जाने के बाद 25 फीसदी की तेजी के साथ उन्नीस सौ पैंसठ दशमलव पचास रुपये पर खत्म हुआ। मतलब साफ है कि कंपनी के शेयर तीन सौ तिरानवे दशमलव एक रुपए की तेजी आ चुकी थी। दोपहर बारह बजकर पाँच मिनट पर कंपनी का शेयर पंद्रह फीसदी की तेजी के साथ अठारह सौ तीन रुपये पर कारोबार कर रहा था। देखा जाए तो गौतम अडानी कंपनी की तरफ से लोन की प्रीपेमेंट और अडानी ट्रांसमिशन के तिमाही नतीजों में प्रॉफिट की खबर आने के बाद अडानी इंटरप्राइजेस के साथ अडानी के दूसरे शेयरों में भी तेजी देखने को मिली है। अडानी ट्रांसमिशन के शेयरों में पाँच फीसदी का अपर सर्किट लगा हुआ है। वहीं दूसरी ओर अडानी विल्मर के शेयरों में पाँच फीसदी अपर सर्किट लगा हुआ है। वहीं बात करें गौतम अडानी की नेटवर्थ की तो इसमें लगातार दूसरे दिन बढ़ोतरी देखने को मिली है। फोर्ब्स रियल टाइम्स बिलियनियर्स की लिस्ट में उनकी नेटवर्थ चौंसठ दशमलव तीन अरब डॉलर हो गई है, जो कि एक दिन पहले साठ अरब डॉलर थी। इसके बाद अब वो दुनिया के सत्रहवें सबसे अमीर कारोबारी बन गए हैं। मतलब साफ है कि एक बार फिर उनकी जगह दुनिया के टॉप ट्वेंटी अरबपतियों की लिस्ट में शामिल हो गई है। फोर्ब्स रियल टाइम बिलियनियर्स की लिस्ट में उन्होंने पांच पायदान का जंप मारा है। इस खबर में अभी इतना ही। आप बने रहिए वन इंडिया के साथ।